तो आज का ये केक का डेकोरेशन थोड़ा स्पेशल है और बहुत ही ज़्यादा यूनिक भी। और ये केक स्पेशल है इसीलिए क्योंकि ये मैंने मेरे बर्थडे के लिए बनाई थी। और आज का जो केक का डेकोरेशन है ये इतना ज़्यादा यूनिक है कि इससे पहले मैंने कभी भी नहीं बनाई है। और मुझे पता है कि आज का ये केक का डेकोरेशन आप सबको बहुत ही पसंद आने वाला है। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर चॉकलेट स्पॉन्ज बना लिया था और ये चॉकलेट का जो स्पॉन्ज है ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट मॉइस्ट चॉकलेटी है। और ये एकदम बेकरी स्टाइल में मैंने बनाई है। इसका रेसिपी ऑलरेडी मेरे चैनल में अपलोडेड है। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो मेरे प्रीवियस वीडियो में जाके वो वीडियो आप ज़रूर चेकआउट कर सकते हो। और स्पॉन्ज को सोक करने के लिए मैंने यहाँ पर शुगर सिरप यूज़ किया है। आप चाहो तो यहाँ पर पानी के साथ चॉकलेट गनाच या फिर पानी के साथ कॉफ़ी पाउडर मिक्स करके भी आप स्पॉन्ज को सोक कर सकते हो। तो आज का ये वीडियो थोड़ा पुराना है, मैं तो भूल ही गई थी कि ये केक का डेकोरेशन आपके साथ शेयर ही नहीं किया है। तो बहुत दिन बाद मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। एक्चुअली मेरे बर्थडे था सत्रह अगस्त। और आज का जो ये केक का डेकोरेशन है ना, पहले मैंने सोचा नहीं था कि कुछ इस तरीके का डिज़ाइन बनाऊँगी खुद के बर्थडे के लिए। तो एक दिन ना मैं फेसबुक स्क्रॉल कर रही थी तो अचानक ये केक का डेकोरेशन मेरे सामने आया और मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद लगा कि भाई ये केक का डेकोरेशन कितना सुंदर है, कितना यूनिक है, मुझे भी ये केक का डेकोरेशन बनाना है। तो फाइनली मैंने बना भी लिया। और ये ना एक टॉप फॉरवर्ड केक है। इससे पहले मैंने कभी भी आपके साथ टॉप फॉरवर्ड केक का डेकोरेशन शेयर नहीं किया है। तो टॉप फॉरवर्ड केक बनाने के लिए कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स आपको पता होना ज़रूरी है ताकि आपका केक एकदम परफेक्टली डेकोरेशन हो। तो सबसे पहले इस केक को मैंने बहुत ही अच्छे से क्राम कोटिंग किया चॉकलेट क्रीम के मदद से। उसके बाद मैंने फ्रिज में रख दिया तकरीबन एक घंटे के लिए।
उसके
बाद व्हिप्ड क्रीम के साथ थोड़ा सा रेड जेल कलर मिक्स करके कुछ स्किन कलर टाइप का क्रीम के साथ मैंने इस केक को आइसिंग किया है। और मुझसे जितना हो सका मैंने केक को उतना क्लीन करने की कोशिश किया है। और इस केक को बहुत ही अच्छे से आइसिंग करने के बाद मैंने तीन से चार घंटे के लिए फ्रिज में रख दिया था ताकि ये केक बहुत ही अच्छे से सेट हो जाए। और ये टॉप फॉरवर्ड केक बनाने के लिए आइसिंग करने के बाद फ्रिज में मिनिमम आपको ओवरनाइट रखना ही पड़ता है, लेकिन मेरे पास इतना ज़्यादा टाइम नहीं था, इसीलिए मैंने फ्रिज का जो टेम्परेचर है उसको एकदम हाई करके एकदम चार घंटे के लिए रख दिया था फ्रिज में ताकि ये केक बहुत ही अच्छे से सेट हो जाए। और ये केक बहुत ही अच्छे से सेट भी हो गया है। और ये टॉप फॉरवर्ड केक बनाने के लिए आपका केक को बहुत ही अच्छे से सेट होना बहुत ही इंपॉर्टेंट एक स्टेप है। और अगर आपका केक अच्छे से सेट नहीं होगा तो ये जो स्टेप है ये आप कभी भी नहीं कर पाओगे। जैसे कि ये चॉकलेट केक है, इसीलिए मैंने यहाँ पर चॉकलेट गनाच के मदद से इस केक को बहुत ही अच्छे से स्टिक कर दिया है। और ये जो मैंने दिखाया है स्टेप, ये आपको बहुत ही सावधानी से करना पड़ेगा। अगर थोड़ा भी आपसे गलती हुआ तो ये केक एकदम मतलब टूट जाएगा या फिर एकदम गिर जाएगा। अगर टूट गया या फिर गिर गया तो फिर से आप ठीक नहीं कर पाओगे। और इस केक को स्टिक करने के बाद फिर से आपको फ्रिज में रख देना है करीबन दो से तीन घंटे के लिए, ताकि ये केक बहुत ही अच्छे से स्टिक हो जाए या फिर सेट हो जाए।
उसके बाद जो पीछे का पोर्शन है उसको आप अच्छे से आइसिंग कर देना और उसके बाद जो जो डेकोरेशन आपको करना है वो आप कर सकते हो। और एक बात बोलना चाहूँगी कि ये जो टॉप फॉरवर्ड केक है ये हर किसी के लिए नहीं होता है। जो आपके आसपास का कस्टमर है उनके लिए लिए ही आप बनाना, अगर ज़्यादा दूर तक आपको डिलीवरी देना पड़े तो आप टॉप फॉरवर्ड केक नहीं बनाना है आपको, क्योंकि अगर ये थोड़ा भी मेल्ट करने लगा या फिर ये अच्छे से स्टिक नहीं हुआ तो ये टॉप फॉरवर्ड केक गिर जाएगा, क्योंकि इसका कोई अच्छा सपोर्ट नहीं होता है। और ये ओपिनियन एकदम मेरा पर्सनल है, आप चाहो तो ज़रूर आप दूर तक डिलीवरी कर सकते हो। और हेयर बनाने के लिए मैंने यहाँ पर चॉकलेट क्रीम के साथ टेराकोटा कलर और ब्राउन जेल कलर मिक्स करके मैंने ये कलर क्रिएट किया है और इसी के साथ मैंने यहाँ पर हेयर्स बनाया है। और हेयर बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक स्टार नोजल यूज़ किया है, इसके ऊपर कुछ भी नंबर्स वगैरह लिखा हुआ नहीं था। कोई भी स्टार नोजल के मदद से आप ये हेयर का लुक बना सकते हो। और आप सोच रहे होंगे कि भाई और एक बड़ा साइज का केक मैं इसको क्या करूँगी, तो मेरे पास ना छोटा मोल्ड अवेलेबल नहीं था, तो मैंने एक बड़ा सा स्पॉन्ज बनाई और एक ग्लास के मदद से एकदम कट कर लिया। अगर आपके पास कोई भी कटोरी है तो आप यहाँ पर कटोरी भी यूज़ कर सकते हो, या फिर अगर आपके पास छोटा सा मोल्ड है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हो। और इस वीडियो में ना थोड़ा सा मुझसे गलती हो गया कि इस वीडियो में मतलब इस केक के डेकोरेशन में ना थोड़ा बहुत सेमी फॉन्डेंट का काम था और मैं ना हमेशा फ़ोन से ही शूट करती हूँ, मेरे पास कोई भी कैमरा अवेलेबल नहीं है। तो मुझे लगा कि ये अच्छे से सूट हो रहा है। जब मेरा सेमी फॉन्डेंट का काम ख़त्म हुआ तो जब मैं देखी इतना मुझे बुरा लगा कि मैं आपको क्या बोलूँ, मेरा फ़ोन स्विच ऑफ हो गया था और मुझे पता ही नहीं चला, इसीलिए मैंने यहाँ पर सेमी फॉन्डेंट का काम आपके साथ शेयर नहीं कर पाई।
तो
अगर आपको देखना है तो नीचे कमेंट पे ज़रूर बताना, तो मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगी ये सेमी फॉन्डेंट का काम दिखाने के लिए। और ये छोटू सा केक का फ्लेवर था ब्लैक करेंट, और ब्लैक करेंट ग्रास मैंने यूज़ किया एज अ फिलिंग के लिए। और ब्लैक करेंट जो फ्रूट होता है ड्राई फ्रूट, वो भी मैंने यूज़ किया है। आप चाहो तो अपने पसंद के अकॉर्डिंग कोई भी फ्लेवर का आप ये छोटू सा केक बना सकते हो। और इसको मैंने बहुत ही अच्छे से आइसिंग कर लिया है एक पैरेट ग्रीन क्रीम के साथ। और अगर आपके पास पैरेट ग्रीन कलर अवेलेबल नहीं तो आप यहाँ पर yellow and green colour mix करके ये पैरेट ग्रीन क्रीम बना सकते हो और ये कलर बहुत ही मस्त लगता है।
है। तो
अगर ये केक मैं कस्टमर के लिए बनाती तो इसका प्राइस मैं 1250 रखती, क्योंकि इसका वेट करीबन ढाई पाउंड का हो गया था। और मैं तो बताना भूल ही गई कि सबसे पहले जो चॉकलेट का स्पॉन्ज मैंने बनाई थी ना वो दो पाउंड का था। और इस छोटू सा केक को मैंने बहुत ही अच्छे से डेकोरेशन किया है। यहाँ पर मैंने एक छोटू सा क्राउन भी यूज़ किया है, पता नहीं क्यों खरीदी थी मैं, कब खरीदी थी, कुछ भी मुझे याद नहीं है, लेकिन इस केक में ना वो छोटू सा क्राउन बहुत ही अच्छा लग रहा था। और नेक्स्ट मैंने यहाँ पर नूर का एक स्टार नोजल के साथ कुछ इस तरीके से डेकोरेशन किया है। आप अपने पसंद के अकॉर्डिंग कोई भी डिज़ाइन यहाँ पर बना सकते हो। और मैं हमेशा कोशिश करती हूँ आपके साथ कुछ यूनिक केक का डेकोरेशन, केक का फ्लेवर और भी बहुत सारा टिप्स एंड ट्रिक्स शेयर करने की, जैसे कि आज भी किया है। और ये केक बहुत ही ज़्यादा यूनिक है।
तो आज का केक का डेकोरेशन, केक का कलर कॉम्बिनेशन आपको कैसा लगा ये मुझे कमेंट पे ज़रूर बताना और अगर पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करके जाना। और अगर आपने अभी मेरे चैनल में नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी हिट कीजिए ताकि मैं जब भी वीडियोस अपलोड कर दूँ सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास ही जा सके। और ये छोटू सा केक पूरा कंप्लीट करने के बाद फिर से मैंने फ्रिज में रख दिया था करीबन आधा घंटे के लिए। उसके बाद मैंने जो बड़ा टाइप का केक बनाई है उसमें ट्रांसफ़र किया है। और ये छोटू सा क्राउन ना बहुत ही क्यूट लग रहा था और ये मेटल का है। इसका प्राइस करीबन वन हंड्रेड रुपीज़ था, थोड़ा बहुत ज़्यादा था लेकिन पता नहीं मैंने क्यों खरीदी थी, शायद मुझे अच्छा लगा था। और एकदम लास्ट में मैंने यहाँ पर थोड़ा बहुत स्प्रिंकल के साथ थोड़ा और डेकोरेशन किया है। और एकदम लास्ट में आप देख सकते हो यहाँ पर मैंने कुछ सेमी फॉन्डेंट का काम किया है जो करने के बाद ये केक और भी ज़्यादा सुंदर लग रहा था। और ये ट्रांसफ़र आपको बहुत ही सावधानी से करना पड़ेगा। तो फाइनली मेरे केक का डेकोरेशन बिल्कुल कंप्लीट है। आपको कैसा लगा ये मुझे कमेंट पे ज़रूर बताना और अगर पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करके जाना। तो चलो मिलते हैं अगले वीडियोस में कुछ नए ट्यूटोरियल्स के साथ। अभी के लिए बाय बाय।